प्रधानमंत्री ने आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना पर दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को किया संबोधित। कहा, आपदाओं से निपटने में स्थानीय ज्ञान के साथ आधुनिक तकनीक की अहम भूमिका। मुख्यमंत्री ने भिवानी दौरे के दौरान जनसंवाद कार्यक्रम में लोगों की समस्याओं को हल करने का दिया आश्वासन, तो शाम पुलिस स्टेशन को स्वच्छता के लिए पांच लाख के इनाम की घोषणा। देश में कोविड के सक्रिय मामले इक्कीस हजार से अधिक। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री ने कोविड के बढ़ते मामलों पर चंडीगढ़ में की समीक्षा बैठक। और देश और प्रदेश में आज धूमधाम से मनाई जा रही है भगवान महावीर जयंती। पानीपत में आयोजित कार्यक्रम में पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने की शिरकत। नमस्कार, मैं भूपेंद्र सिंह मलिक। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना पर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया। अपने संबोधन में प्रधानमंत्री ने आपदा के प्रभाव से निपटने के लिए विश्व से एकीकृत रवैया अपनाने का आह्वान करते हुए कहा कि प्रत्येक देश विभिन्न तरह की आपदाओं का सामना करते हैं और समाज आपदाओं को झेल सकने वाले बुनियादी ढांचे से संबंधित स्थानीय जानकारी विकसित करते हैं। उन्होंने कहा कि बुनियादी ढांचों को आधुनिक बनाते समय इस प्रकार की जानकारी का इस्तेमाल सूझबूझ से किए जाने की आवश्यकता है। स्थानीय जानकारी से परिपूर्ण आधुनिक प्रौद्योगिकी आपदाओं से निपटने में मददगार हो सकती है। अगर इनका दस्तावेज अच्छी तरह से तैयार किया जाए तो स्थानीय जानकारी विश्व स्तर की श्रेष्ठ जानकारी हो सकती है। उन्होंने कहा कि कुछ ही सालों में चालीस से ज्यादा देश आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना सम्मेलन में शामिल हुए हैं।
Advanced economies and developing economies, large and small countries, the global north and the global south are coming together at this forum. It is also encouraging that it is not just governments that are involved.
Global institutions, domain experts, and the private sector also play a role. Each nation and region faces disasters of different kinds. Societies evolve local knowledge related to infrastructure that can withstand disasters. While modernizing infrastructure, such knowledge needs to be used intelligently.
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने आज अपने भिवानी दौरे के तीसरे दिन तोशाम में पंजाबी धर्मशाला का उद्घाटन कर उसे स्थानीय निवासियों को समर्पित किया। इसके उपरांत उन्होंने तोशाम, दुल्हेड़ी, संडवा गांवों में जनसंवाद कार्यक्रम में लोगों से बातचीत कर सामूहिक समस्याओं को लेकर चर्चा की और उनका हल किया। वह उपस्थित लोगों के सुझाव भी लिए। साथ ही सीएम ने आज तोशाम पुलिस स्टेशन का औचक निरीक्षण किया। उन्होंने पुलिस स्टेशन में स्वच्छता की तारीफ की। सफाई व्यवस्था के लिए मुख्यमंत्री ने एसएचओ सुखबीर सिंह को प्रोत्साहित किया और थाने में सिपाहियों के बेड की व्यवस्था के लिए पाँच लाख रुपए के इनाम की घोषणा की। इससे पहले मुख्यमंत्री कल शाम जनसंवाद कार्यक्रम के दौरान जिले के गांव दिनौद स्थित राधा स्वामी आश्रम में पहुंचे। मुख्यमंत्री ने हजूर कंवर साहेब जी महाराज से बातचीत करते हुए कहा कि समाज के उत्थान व सामाजिक बुराइयों को दूर करने में संतों का बड़ा अहम योगदान होता है। इसके साथ साथ सरकार की अनेक ऐसी सामाजिक कल्याणकारी योजनाएं होती हैं जिनसे सही क्रियान्वयन से संत लोगों का संदेश बहुत ही कारगर साबित होता है। इसके बाद मुख्यमंत्री स्वच्छता अभियान के लिए देश भर में प्रेरणा का स्रोत बने भिवानी जिले के दुल्हेड़ी गांव में पहुंचे। उन्होंने वहां जनसंवाद कार्यक्रम में कहा कि प्रदेश के 135 बड़े गांवों में स्वच्छता अभियान के तहत ट्रैक्टर ट्रॉली दी जाएगी और ज़रूरत के अनुसार सफाई कर्मचारियों की संख्या भी बढ़ाई जाएगी। दूसरे गांवों को भी दुल्हेड़ी को मॉडल मानकर स्वच्छता अभियान का अनुसरण करना चाहिए। उन्होंने भिवानी के उपायुक्त व स्थानीय जनप्रतिनिधियों को जिले में दुल्हेड़ी मॉडल के आधार पर गांव में सफाई अभियान चलाने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने दुल्हेड़ी गांव की युवा स्वच्छता जन सेवा समिति को गांव की सफाई के लिए पाँच लाख रुपए की राशि देने की घोषणा की। देश में कोरोना के दैनिक मामलों में वृद्धि देखने को मिल रही है। कोरोना संक्रमितों की संख्या इक्कीस हजार से अधिक हो गई है। बीते 24 घंटों में 3000 से अधिक मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि 2000 से अधिक मरीज उपचार करवाकर ठीक हुए और सात लोगों की मृत्यु हुई है। कोरोना के सक्रिय मामलों में शून्य दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं रिकवरी दर अठानवे दशमलव सात छह प्रतिशत पहुंच गई है।
स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कल चंडीगढ़ में स्वास्थ्य विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ कोविड संक्रमण के बढ़ते मामलों को लेकर बैठक की। बैठक में उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए कि यदि खांसी जुकाम के मरीज अस्पताल में आते हैं तो ऐसे मरीजों को कोरोना टेस्ट अनिवार्य किया जाना चाहिए। राज्य में 100 से अधिक व्यक्तियों की भीड़ वाले क्षेत्रों में मास्क पहनना अनिवार्य किया जाएगा ताकि कोविड संक्रमण को रोका जा सके। इसके अलावा राज्य के सभी स्वास्थ्य कर्मियों को मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। उन्होंने संक्रमित मरीजों की जीनोम सीक्वेंसिंग भी किए जाने के निर्देश दिए। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि अभी तक जो कोविड का वेरिएंट आया है वह काफ़ी माइल्ड है। वहीं वर्तमान में प्रदेश में कोविड के 724 सक्रिय मामले हैं, लेकिन इनमें से कोई अस्पताल में दाखिल नहीं है। उन्होंने बताया कि पिछले एक सप्ताह में राज्य में कोविड के 25,404 टेस्ट किए जा चुके हैं। सभी सिविल सर्जन अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि लोगों को वैक्सीन की एहतियाती डोज लगवाने के लिए प्रेरित करें। उन्होंने लोगों से कोविड प्रोटोकॉल के पालन करने की अपील की।
हम उसमें सारे हमने बढ़ा रखी है सब जगह पर और हमारे पास 724 अभी हैं हमारे पास एक्टिव पेशेंट, हाँ एक्टिव पेशेंट है, but none of them is hospitalised. देखिए जो फर्स्ट डोज है हम 103% लगा चुके हैं, जो सेकंड डोज है 86% लग चुकी है। बूस्टर डोज में कमी है, वो हमने सभी सीएमओज को कह दिया है कि वो उसके लिए लोगों को प्रेरित करें, लोग आगे नहीं आ रहे उसके लिए, तो वो हम बूस्टर डोज लगाने के लिए सबको कहेंगे कि सब लगवाएं। बाकी ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये कोविड है और इसलिए कोविड के लिए जो सो, सोशल डिस्टेंसिंग है वो है, मास्क पहनना है, हाथ धोना है, बार बार हाथ धोना है। पिछले एक सप्ताह में 25,404 टेस्ट हमने किए।
आज देश भर में महावीर जयंती मनाई जा रही है। ये जैन समुदाय के अत्यधिक महत्वपूर्ण धार्मिक त्योहारों में से एक है। इसे महावीर जन्म कल्याणक के रूप में भी जाना जाता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देशवासियों को महावीर जयंती की शुभकामनाएं देते हुए अपने ट्वीट संदेश में कहा कि भगवान महावीर ने मानवता को सत्य और अहिंसा का मार्ग सिखाया है। राष्ट्रपति ने देशवासियों से अहिंसा के मार्ग पर चलने और पशुओं के प्रति करुणा का भाव रखने और प्रकृति की रक्षा करने का आह्वान किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देशवासियों को शुभकामनाएं देते हुए अपने ट्वीट में कहा कि इस विशेष दिन पर लोग भगवान महावीर की महान शिक्षाओं का स्मरण करते हैं। उन्होंने शांतिपूर्ण, समरसतापूर्ण और समृद्ध समाज निर्मित करने का मार्ग दिखाया। वे स्वयं से प्रेरित थे और उन्हें विश्वास था कि लोग सदा दूसरों की सेवा करेंगे और निर्धनों व वंचितों के जीवन में एक सकारात्मक बदलाव भी लाएंगे।
पानीपत में जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर स्वामी की जयंती बड़ी धूमधाम से और श्रद्धा से मनाई गई। देश के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बतौर मुख्य अतिथि, जबकि विशिष्ट अतिथि के तौर पर प्रदेश के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने समारोह में शिरकत की। कार्यक्रम में आए लोगों ने जैन धर्म के गुरु समर्पण सागर महाराज से आशीर्वाद लिया। अपने संबोधन में पूर्व राष्ट्रपति ने देशवासियों को भगवान महावीर जयंती की शुभकामनाएं देते हुए कहा कि भारत की बड़ी ताकत अहिंसा और सर्व कल्याण की भावना है। भगवान महावीर ने मानवता को अहिंसा का संदेश दिया। उनके दिखाए मार्ग पर चलकर हम बड़ी से बड़ी चुनौती को पार कर सकते हैं। जैन परंपरा के तीन सिद्धांत सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण को अपनाकर जीवन में किसी भी समस्या से पार पाया जा सकता है।
जियो और जीने सही मायने में ये सोशल हार्मनी या जिसको हम कह सकते हैं विश्व में कोएग्जिस्टेंस, ये उसी का सिद्धांत। भगवान महावीर की जयंती केवल भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में जैन अनुयायियों का एक प्रमुख त्योहार। भगवान महावीर ने जो भी उपदेश दिया उसमें प्रेम, सत्य और अहिंसा का वर्णन। जैन धर्म का मूल सिद्धांत अहिंसा। इसी सिद्धांत पर आधारित विश्व शांति अहिंसा सम्मेलन में सम्मिलित होने का अवसर भी मुझे सन 2018 में, जिसका महाराज श्री जैन।
प्रदेश के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने लोगों को महावीर जयंती की बधाई देते हुए कहा कि भारत के आध्यात्मिक इतिहास में जैन धर्म भारत की संस्कृति की पहचान बनाने में हमेशा आगे रहा है। उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति में हमारी संस्कृति और हमारे आध्यात्मिक जीवन का प्रसार तेजी से हुआ है।
जो हमारा जैन धर्म का जो आविर्भाव हुआ है, ये बहुत ही बड़ा जो है विलक्षण एक लक्षण है। बहुत से धर्म भारत में, लेकिन उसमें जैन धर्म एक विलक्षण रूप में भारतीय संस्कृति को पहचान देने में आगे रहा है।
भारत ने चीन द्वारा अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों के नाम बदलने के चीन के कदम को खारिज करते हुए कहा कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न अंग है और हमेशा रहेगा। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि यह पहली बार नहीं है जब चीन ने ऐसा हथकंडा अपनाया है। उन्होंने कहा कि अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों के नाम बदलने से तथ्य नहीं बदलेगा।
चीन ने अरुणाचल प्रदेश पर अपने दावे को पुख्ता करने के मद्देनज़र नया हथकंडा अपनाते हुए तीन भाषाओं चीनी, तिब्बती और पिनियन में अरुणाचल प्रदेश के नामों की तीसरी सूची जारी की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन के नागरिक मामलों के मंत्रालय ने रविवार को अरुणाचल प्रदेश के 11 स्थानों के नामों की सूची जारी की। इन 11 स्थानों में दो भूमि क्षेत्र, दो रिहायशी इलाके, पांच पर्वतीय चोटियां और दो नदियां शामिल हैं। प्राकृतिक आपदाओं के दौरान हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता मानव जीवन को बचाना और संपत्ति की रक्षा करना है। ऐसे में हमें सभी के लिए तैयार और सतर्क रहना जरूरी है। 28 फरवरी 2018 को प्रसारित मन की बात कार्यक्रम की कड़ी में प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें प्राकृतिक आपदाओं के प्रति सतर्क और जागरूक रहना होगा। उन्होंने लोगों से सुरक्षित रहने और दूसरों की मदद करने के लिए सभी उपाय करने पर भी जोर दिया।
जब हम पब्लिक सेफ्टी की बात करते हैं तो दो चीजें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, प्रोएक्टिवनेस और दूसरा है प्रिपेयर्डनेस। सेफ्टी दो प्रकार की होती है, एक वो जो आपदा के समय जरूरी होती है, सेफ्टी ड्यूरिंग डिजास्टर्स, और दूसरी वो जिसकी दैनिक जीवन में आवश्यकता पड़ती है, सेफ्टी इन everyday लाइफ। अगर हम दैनिक जीवन में सेफ्टी को लेकर जागरूक नहीं है, उसे हासिल नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर आपदा के दौरान इसे पाना मुश्किल हो जाता है।
पिचानवे साल की उम्र में भारत की एथलीट दादी ने देश के लिए तीन स्वर्ण पदक जीते। उन्होंने ये पदक पोलैंड में आयोजित हुई नौवीं world masters athletic indoor championship 2023 में हासिल किए। पोलैंड में जीत के बाद भारत वापस लौटी दादी के परिवार में खुशी का माहौल है। भगवानी देवी ने इस प्रतियोगिता में 60 मीटर दौड़, डिस्कस थ्रो और शॉटपुट में तीन स्वर्ण पदक जीते।
दूसरे देश में जाओ, मॉडल जीत कर आओ, अपने देश को रोशन करो।
सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस उम्र में यही होती है, क्योंकि आप वर्ल्ड चैंपियनशिप जैसे बड़े लेवल पे जब खेलने जाते हो तो वहाँ पे आपको सिंपैथेटिकली आपको कुछ नहीं मिलता। वहाँ पे रूल्स और रेगुलेशन बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं। जैसे शॉटपुट में जब इन्होंने थ्रो किया अब की बार भी, तो तीन थ्रो में से दो फाउल हो गए थे, एक मेजर हुआ है। तो यही सबसे बड़ा चैलेंज होता है मास्टर स्पोर्ट्स में कि उस time at the that time of event वो कैसे बिहेव करती है। तो बस उसी के लिए बेसिकली ट्रेनिंग दी जाती है इनको कि भाई किस हिसाब से थ्रो करना है। लेकिन कई बार उम्र का ऐसा पड़ाव होता है कि ग्राउंड के अंदर जाके वो चीज़ दिमाग में नहीं रहती और वो कई बार गलतियां हो जाती हैं, फिर थोड़ा सा समझाना पड़ता है। तो यही थोड़े चैलेंजेस हैं इस उम्र में।
अब खबरें फटाफट।
प्रधानमंत्री ने रेल मंत्रालय व पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय के कामकाज की सराहना की। मंत्रालय ने वित्त वर्ष 2022-23 में कामकाज में 10 प्रतिशत से अधिक वृद्धि दर्ज की। केंद्र सरकार ने बताया, देश में वर्ष 2030 तक लगभग 17,700 सीएनजी स्टेशन स्थापित करने का रखा गया लक्ष्य। महिलाओं के सशक्तिकरण और उनके आर्थिक प्रतिनिधित्व को मजबूत करने के बारे में जी ट्वेंटी समूह की दूसरी बैठक केरल में शुरू। और दिल्ली व राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के कई हिस्सों में सुबह गरज के साथ हुई तेज बारिश। मौसम विभाग ने कल से तापमान में वृद्धि व आसमान साफ रहने की जताई संभावना। समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।